और एक बड़ी खबर मुंबई की गोरिगाओं इलाके से है जहाँ पांच मंजिला इमारत में अचानक से ही आग लग गई है आग में जुलसकर अब 6 लोगों की बौत की खबर मिल रही है इस आग में 24 लोग में से 14 की हालत गंभीर बनी हुई है बिल्डिंग की पार्किंग में खड़ी कई गाडिया जलकर राख हो गई है आग लगने की वज़ा का अभी तक भी पता नहीं चल सका है लेकिन दुख़ दिये है अपडेट ये है कि 6 लोगों की जुलसकर मौत हो गई है पांच मंजिला ये इमारत जिसमें आग लगी और से जल्द आख को काबू में कर लिया जाए विवेक मेरे साथ ओनलाइन पर जुड़ गए है विवेक अपडेट ये 6 लोगों की मौत हो गई है क्या इससती इस वक्त वहाँ पर है आपको बताने जाएंगे कि इसे अपडेट सामने आ रहा है उसमें 6 लोगों की मौत हो चुक है और आज पर 90% काबू पालिया गया है से कुलिंग प्रोसेश जो है एक वर्च रहा है उसके बाद सर्च ऑपरेशन के अजय को कि इमारत है वो काफी बड़ी है और पार्किंग स्लोट में कुछ लोग फसे होनी के आशंका है इसलिए फाइल बेर के चातर पर कहना है कि हो रही है तो बहां निकलने में उन्हें काफी तक्रीफ हुई थी और फाइल विकेट ने सब को तेज़रात रस्क्यू कराया है जिसमें 30-30 लोग इंजर्ट हो गए थे तीस में चौदे रोग कंभी रूप से इंजर्ट है जिनने मुंबई के असार लग लग अश्पतावल बिल्कुल विवेक लेकिन अगर शॉट सर्किट की वज़ा नहीं रही होगी तो क्या वहां पर देखकर लग पा रहा है आपको कोई और जानकारी है यह इलाका कैसा है क्योंकि अगर इस बिल्डिंग के पास में क्योंकि अभी तक भी आग नहीं बुजी और अगर इस बिल् जिस बिल्डिंग में खटना गटी है उसके आज पास सारी कॉमर्शिल बिल्डिंग है और जिस समय आग लगी उस समय अप्रोग सो रहे थे इसी वाज़े से यह जो इंगर है और जो कैजूर्टीज है वो नंबर्स पर सकते हैं और पाइल विज़ा कहना है कि होने तीम बच जो लोग फसे थे वहां पर उनसा को रेस्क्यू कर लिया जाए निकाल लिया जाए आप नजर बना के रखें फिलाल बहुत शूर्या